व्रत ले लो, एक हफ्ते क्रोध नहीं करूंगा, बहुत कठिन है। लोभ लालच नहीं करूंगा, किसी का पैसा नहीं चुराऊंगा। यही व्रत ले लो, किसी को बहकाऊंगा नहीं, किसी को बिगाड़ूंगा नहीं, ये व्रत ले लो। केवल एक महीना कर लो, देखो मन को कितनी शांति मिलती है। व्रत आपको सुख देगा। तो गृहस्थ धर्म की मर्यादा, यदि तुम पति हो तो अपनी पत्नी को प्रेम से सुख से रखो। दारू पी करके आकर उसको पीटो मत, छोटी मोटी गलती में उससे झगड़ा मत करो। और यदि तुम किसी के पिता हो तो अपने बेटे बहू को निभा लो, थोड़ा गम भी खा लो और सिखा दो कैसे रहना। यदि तुम किसी की सासू हो, एक साल समझना मैं सासू हूँ, दूसरे साल ये समझ लेना मैं बहू हूँ, ये बहू जो थी अब सासू बन गई है। ऐसे नम्रता से रह लेना। और यदि तुम बहू हो तो उस घर को मंगलमय बना देना। घर को संभालिए, अच्छा काम कीजिए, उन्नति के बारे में सोचिए। हर व्यक्ति को उन्नति के बारे में सोचना चाहिए, मन को बिजी करना चाहिए। जो उन्नति और विकास के बारे में नहीं सोचते वही लोग प्रपंच करते हैं, राग द्वेष करते हैं, कलह कलेश करते हैं, आपस में खूब झगड़ा करते हैं। ये सोचिए कि मेरा घर अच्छा कैसे बनेगा, ये सोचिए मेरी गाड़ी अच्छी कैसे आएगी, ये सोचिए गुरुजी का सत्संग अच्छा कैसे करूं, ये सोचिए बेटी का विवाह अच्छी जगह कैसे करूं, ये सोचिए कि मुझे सर्विस कैसे मिले। लेकिन तुम जब ये चीजें नहीं सोचते हो तो मन प्रपंची हो जाता है। कितने साधु लोग बड़ा प्रपंची है, बहुत प्रपंची, सब राग द्वेष निंदा बुराई इसी में फंसा रहता है। साधु को सोचना चाहिए कि आश्रम कैसे अच्छा बनाऊं, सब भक्त आए उनके लिए कैसे कमरे तैयार करूं। और साधु को सोचना चाहिए अच्छा सत्संग कैसे करूं, समाज सुधार कैसे करूं, समाज। कुलदीप ढकोली के आए इस मंडप को देखकर, व्यास गादी देख करके मेरे पास बोले, गुरुदेव बहुत अच्छा लग रहा है, धन्यवाद। ये सोचो कि इस जगत भगत का कल्याण कैसे करूं, सबकी बुराइयां कैसे मिटाऊं, ये सोचना चाहिए साधु को। और साधु को सोचना चाहिए सत्संग कैसे सुनाऊं।
और मैं सत्संग नहीं कर पाता हूँ तो गुरुदेव की सेवा करूँ, और गुरुदेव का टाइम बचे तो गुरुदेव सत्संग खूब करें। कल मैं एक संत से रात में बात कर रहा था, सब संतों की व्यस्तता की। हमारे सब संत व्यस्त रहते हैं ज़्यादातर। जैसे देखिए वो चला रहे कैमरा, उसमें व्यस्त है। ये संत हमारे ऊपर इनका ध्यान है, इसमें व्यस्त है। ये संत गाने में व्यस्त है, इधर दो संत पानी पिलाने में व्यस्त है। वो संत बैठे हैं, वो जैन आश्रम के कार्यालय में व्यस्त है कि कोई दान देगा तो रसीद काट दूंगा, उसमें व्यस्त है। पीछे संत माइक सेटिंग संचालित करने में व्यस्त है। एक दो संत वहां भंडार कोठार का सामान संभालने में व्यस्त है। उधर दो बैठे वो शांति व्यवस्था में उनका ड्यूटी व्यस्त है। कोई संत का ये मंडप क्लियर कट लगना चाहिए, ठेकेदार को सही डायरेक्शन दीजिए, इसमें व्यस्त है। सब संत व्यस्त है, मैं भी व्यस्त हूँ। मैं दर्शन देने में व्यस्त, प्रवचन करने में व्यस्त, पधरौनी करने में व्यस्त, तुम्हारे घर में इधर उधर जाना, चरण रखना, उसमें व्यस्त। एक मिनट मौका ही नहीं, प्रपंच कब करोगे? जो व्यक्ति अपने जीवन में कोई बहुत बड़े लक्ष्य का निर्धारण नहीं करता है, वो व्यक्ति राग, द्वेष, कलह, कलेश और प्रपंच करेगा, और वही व्यक्ति खुराफाती होगा, और वही व्यक्ति व्यभिचारी भी होगा, सब खोटे कर्म करेगा। और जिसने बहुत बड़ा लक्ष्य बना लिया है उसके मन को टाइम ही नहीं है इधर उधर विचलित होने का, उसका ध्यान वहीं लगा रहता, हमें उधर पहुंचना है। बहुत बड़ा लक्ष्य बनाओ। महिलाओं को भी लक्ष्य बनाना चाहिए कि खैरा में मकान है, खैर कुशल हो गई खैरा की, अब मकान लखनऊ में बनाना चाहिए। तो कोई महिला ऐसा बोलेगी नहीं हमको सोने की पायल पहराओ, क्योंकि ये मकान बनाने की बात कर रही तो जानते पैसा उमा खर्च हुई, सोने की पायल कहाँ से कर दिया। और जब मकान की बात न करियो, कितनी महिलाएं दुई दुई किलो सोना लाते हैं, छम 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 ढोल बजाता मेंढक आया ढम ढम ढम। <laughs> अब ये सोना पहनना भी बुरा नहीं है, आप इस कंडीशन में पहुंच जाओ, सब काम हो गए तो सोना भी पहन सकते हो, पहनिए सोना। नहीं सोनार लोग क्या करेंगे फिर, उनको भी दुख तो होगा, गुरुदेव ने प्रवचन से हमको निपटा दिया पूरा। सोना पहनो, लेकिन याद रखना सोने जैसी चमक आपकी जिंदगी में आ जाए। और ये लक्ष्य आपका होना चाहिए कि बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाना है। ये भी लक्ष्य होना चाहिए कि हमारी इतनी उन्नति हुई तो गुरुदेव को भी कुछ हम धर्म प्रचार के लिए दान करें, दान देना है।
हैदरगढ़ में एक सज्जन मिले, बोले हमने तो लक्ष्य बना लिया। हमने कहा क्या बनाया? कहीं दस दसवां अंश हम दान करेंगे आपको। तो हमने कहा कब से बनाया? बोले हम दो ही साल से बनाए हो, दान दे रहे हैं आपके यहाँ। तो हमने कहा उन्नत कितनी हुई? कहीं छपरम रहित रहे, अब महल बना है, साइकिल पर चलित रहे, अब चौदह टायरा ट्रक खड़े हैं कहीं, अब बहुत बड़ी फैक्ट्री है, सब ट्राली बनावे के सब बहुत बड़ी, और ईंट बनावे भट्ठा भी सब लगा। तो हमने कहा ठीक है। बोला हम बहुत जुड़े हैं, बहुत आपके प्रति श्रद्धा है गुरुदेव, नहीं तो आदमी धनवान बनकर बिगड़ जाता है, गलत राह में चला जाता है, इसलिए धर्म से जुड़ना जरूरी है। लक्ष्य ये होना चाहिए, रिश्तेदार कोई गरीब उसको मदद करने का लक्ष्य बनाओ, पड़ोसी कोई भूखा ना सोए ये भी लक्ष्य बनाइए, और साथ साथ में अच्छी गाड़ी लाने का लक्ष्य बनाओ, अच्छी गाड़ी। और जब तक अच्छी गाड़ी के पैसे ना हो तो साधारण गाड़ी भी ले लो, बस आठ सौ ले लो साठ हजार की। कोई पूछे कब लाए, कह दो बहुत दिन हुई गए। पूछे नहीं लाए पुरान, कह दो नई भी पुरान हो जाए पुरान भी सब ठीक है, ज़्यादा प्रचार ही मत करो, बैठ लो चुप पे चले आओ। जब फिर पैसा हो जाए उसका बेच दो, और बेच के यहाँ बढ़िया फर्स्ट क्लास ले लो। और जब इतनी क्षमता हो जाए पचास लाख की गाड़ी में भी बैठकर चलो, एक करोड़ की ले लो। एक भक्त हमारे आते थे तो वो एट हंड्रेड में आते थे। एट हंड्रेड जानते हो, मारुति एट हंड्रेड, फंटी बोलते उसको हम। और उनके पास दो तीन राइस मिल, मोटरसाइकिलों की एजेंसियां, ट्रैक्टर की एजेंसियां, बहुत धंधा, रोड के ठेकेदार और उससे आते। तो हमने एक दिन उनको अलग अकेले बिठाया कि इतनी अच्छी गाड़ी में चलो। बोले क्या फर्क पड़ा गुरुदेव? हमने कहा फर्क ये है, ये जितनी सस्ती है, जहाँ ब्रेक मरियो वहाँ रुकबे न करी, ट्रक में घुस जाए। हम्म ये फर्क पड़ी, तुम मर जी हो तुम जिंदा रही हो, तो तुम्हारे पीछे पाँच सौ आदमी के परिवार पल रहे हैं, तो तुम अच्छी गाड़ी लाओ। तो इनोवा लाए हुए सत्रह लाख की, आश्रम लाए, हमको बिठाए, बोले आप बैठ। बोले ये ठीक है? हमने कहा ये ठीक है। और हुआ एक्सीडेंट। फिर देखो गुरु ने पहले से आगामी बात बता दी, अगम द्रगम गढ़ देव छोड़ाई। तो ये ट्राली कोई इंडिया में तो सब ऐसे ही आदमी है, सड़क पर कोहरा में यहाँ ट्राली में यहाँ कुछ पहिया वहिया खोलत रहे लोग, अंधेर हुआ पहिया, और निकली गाड़ी उनकी सवेरे और लड़ी है टक्कर। हुई टक्कर तो उनका ड्राइवर के टांग वांग तो टूटी, ट्राली वाले तीन मरे और इनोवा पूरी ध्वस्त है, लेकिन वो बच गए। तो हमारे पास फिर आए कहीं बच गए है, वह एट हंड्रेड हो तो निपट हम हो जाते थे। इसलिए अच्छी गाड़ी भी रखना चाहिए।
अच्छी गाड़ी। अब नहीं है तो साइकिल से भी चल लो, कोई बात नहीं। लक्ष्य होना चाहिए कि अच्छी गाड़ी भी लूंगा। आपकी मां जिसने तुम्हें गोद में खिलाया है, पिता ने कंधों पर बिठाया है, तो उनको कम से कम गोद में न खिलाओ, लेकिन गाड़ी में बिठाकर सत्संग में ले जाओ, दर्शन कराओ, इतनी उन्नति करो। हमेशा विकास उन्नति के लिए सोचिए, इधर उधर और कुछ मत सोचिए। देखिए आप सुखी भी रहोगे, संपन्न भी रहोगे, उन्नति भी करोगे और आपका नाम भी होगा, काम भी होगा, सब कुछ होगा। ऐसा करना है। अब घुटनों पे हाथ रखिए, पहली अंगुली अंगूठा, और मन को शुद्ध करने के लिए सदग्रंथ भी पढ़िए।